सभी को मेरा जोहार, नमस्कार। मेरे चैनल JHARKHANDI VYANJAN में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। JHARKHANDI VYANJAN में दोस्तों आज हम आ गए हैं सखुए के जो जंगल में दोस्तों, या कहिए ये सखुआ का बागान है, इसमें हम आ गए हैं। और सखुआ या जिसे अंग्रेजी में हम साल कहते हैं, इसके बागान में आ गए हैं। और यहाँ पे देखिए किस तरह से जो है हरे हरे दोस्तों सखुआ के जो पत्ते हैं वो यहाँ पे देखिए दोस्तों किस तरह से पूरे पेड़ में हरियाली है। और यहाँ पे जो है वो सखुआ के जो पत्ते हैं वो फले हुए दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, ये जो सखुआ के पत्ते हैं इसको हम इस तरह से देखिए दोस्तों जो है वो तोड़ लेंगे दोस्तों। पूरे जंगल में ही सखुआ के पत्ते भरे हुए हैं, तो इसको हम तोड़ लेंगे। और इससे एक हम बहुत ही यूनिक रेसिपी, जिसे यूनिक रेसिपी कहते हैं, झारखंड का फेमस पत्ता वाला रोटी या फिर खोलगा रोटी हम आपको इसमें बना करके दिखाएंगे। साथ साथ इस पत्ते से बहुत सारी जो है, इस पत्ते में ये हमारे बहुत सारे व्यंजन बनते हैं दोस्तों। तो देख लीजिए, मैं आपको पूरा ओवरव्यू दिखाती हूँ कि किस तरह से यहाँ पे जो हमारा जंगल है। और आइए मैं क्या करती हूँ, यहाँ पे इस तरह से तो मैंने तोड़ लिया है। अब यहाँ पे छोटे-छोटे पेड़ है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पे छोटे जो जो पेड़ है उससे मैं इस तरह से आपको जो है वो पत्ते तोड़ करके दिखाती हूँ दोस्तों। तो देखिए किस तरह से पूरे तरफ से, चारों तरफ से जंगल है। और मैंने यहाँ पे इस तरह से जो सखुआ का पत्ता है वो तोड़ लिया है और यहाँ मैं ढेर सारे तोड़ लूँगी और जमा करती हूँ और आपको फिर इसकी बहुत ही यूनिक रेसिपी बना करके दिखाऊंगी दोस्तों। तो अगर आप हमारे चैनल JHARKHANDI VYANJAN में नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें दोस्तों। मेरे वीडियो पे बने रहिए। तो आइए दोस्तों, देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम बनाएंगे जो हम पत्ता जो तोड़े हैं, पत्ता से पत्ता से जो हम तोड़े थे, जो हरे हरे जो सखुआ का पत्ता तोड़े थे, तो उसके साथ हम जो आपको बताए थे कि हम पत्ता वाला रोटी बनाएंगे। तो उसके लिए देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो है एक दादी है, वो चावल है जो घर के जो है कुटे हुए चावल जो है वो बना रही है। और इसी चावल से हम क्या करेंगे, जो आपको चावल दिखा रहे हैं इसी से हम पत्ता वाली रोटी बनाएंगे। तो मेरे वीडियो पे बने रहिए दोस्तों, इसमें हम उड़द दाल मिक्स करेंगे। तो आइए दोस्तों, देखिए ये जो हम पत्ता वाली रोटी बनाने के लिए हमने क्या किया है, यहाँ पे जो है उड़द की दाल जो है छिलके वाली ले ली है। साथ साथ यहाँ पे जो चावल होते हैं उसना वाले चावल या परबोइल्ड राइस, उसे ले लेते हैं। इसमें क्या है, इस बर्तन में भर के मैंने क्या किया है, यहाँ पे जो है पूरे बर्तन में भर के जो है एक मैंने ले लिया है और इसे मैं यहाँ पे इस तरह से भिगोने के लिए डाल देती हूँ। और यहाँ पे इस बर्तन में भर के जो है बिल्कुल जस्ट हाफ जिसे बोला जाता है वो मैंने ले लिया है। ये इसमें फुल ले और इसमें आधा ले, और इसे भी मैंने अभी दिन भर जो है वो धूप में भिगोने के लिए दे दिया है। ये चावल और दाल जब है दिन भर धूप में भिगोंगे भीगेंगे, उसके बाद धूप में रहेंगे और अच्छे से भीग जाएंगे। ये उसके बाद फिर मैं इसे पीस कर को आपको पत्ता की रोटी बनाकर दिखाती हूँ दोस्तों। तब तक के लिए मेरे वीडियो पे बने रहिए।
आइए दोस्तों, दिन भर जो है छः से सात घंटे जो है पानी में सोख करने के बाद देखिए ये चावल जो है, ये किस तरह से बढ़िया से जोक हो गए हैं, फूल गए हैं दोस्तों। और यहाँ पे ये रही उड़द की दाल, ये भी दिन भर पानी में रही है। तो ये भी जो है ये बढ़िया से जो है ये जो है फूल गई है दोस्तों। अब क्या करेंगे हम, इन दोनों को अच्छे से अलग अलग वॉश करके हम पहले निकाल लेते हैं दोस्तों। तो आइए इन्हें वॉश करते हैं, तब तक फिर उसके बाद मैं आपको प्रोसेसिंग दिखाऊँगी कि ये इंटरेस्टिंग सी जो पत्ता रोटी है झारखंड फ़ेमस, जिसे पत्ता रोटी या खोलगा रोटी बोला जाता है हमारे झारखंड में, उसना चावल की बहुत ही पौष्टिक, वो फिर हम आपको उसकी पूरी विधि बना करके दिखाएँगे। तब तक मेरे वीडियो पे बने रहिए। तो आइए दोस्तों, देखिए ये जो चावल था उसको हमने किस तरह अच्छे से वॉश कर लिया है। साथ साथ यहाँ पे देखिए ये उड़द की दाल थी, उसको भी मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। यहाँ पे ले लिए हूँ नमक, हल्दी, साथ में यहाँ पे अरवा चावल का जो आटा होता है या चावल का जो पाउडर होता है वो भी मैंने ले लिया है। ये थोड़ा ऑप्शनल होता है, अगर हम जैसे इसका बैटर बनाते हैं तो अगर थोड़ा पतला हो जाए तो इसे हम डाल करके गाढ़ा ठीक करते हैं। साथ साथ खास जो इसमें जो पड़ते हैं मसाले वो है यहाँ पे लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, लाल मिर्च, साथ में यहाँ पे हींग, ज़ीरा और ये रही काली मिर्च और हल्की सी धनिया दोस्तों, ये हमारे मसाले में पड़ेंगे। और इसको बनाने का इसका सबसे जो खास जो औजार है वो है दोस्तों पत्ता, हरा पत्ता। हरा पत्ता जो हमने पेड़ों से तोड़ लिया था दोस्तों, वो हरा पत्ता। हम इसको क्या करेंगे, हरे पत्ते को इस तरह से जो है हम अपने हाथों से यहाँ पे रोल करेंगे दोस्तों। इस तरह से ये जो है रोल हो जाएगा। ये रोल हो जाने के बाद क्या होगा, यहाँ पे इसमें हम जो है यहाँ पे जो चावल का पेस्ट है वो भर देंगे। तो इसको भी हम बहुत अच्छे से इसकी जो कुप्पी है दोस्तों, कुप्पी या कोन जो है ये इस तरह से कोन बनाएँगे। इसको इसको हम अच्छे से सिल लेंगे। तो इसको सिलने का भी प्रोसेस मैं दिखाती हूँ। अगर आपके पास सखुआ का पत्ता नहीं है या साल का पत्ता ये नहीं है तो आप कटहल के पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपके पास कटहल, आपके घर में कटहल का पेड़ हो तो आप कटहल का, कटहल के पत्तों में भी छोटा छोटा सुंदर सुंदर बनाएँ। तो आइए इसे इस तरह से रैप किया जाएगा और रैप करने के बाद इसके कोनों में ही हम इसे जो चावल का बैटर है उसको भरेंगे और फिर बॉईल करेंगे। तब तक हम आइए चावल दाल को थोड़ा गाढ़ा पीस लेते हैं, उसके बाद फिर मेरे वीडियो पे बने रहिए। आइए दोस्तों, देखिए ये जो चावल और दाल था दोस्तों, उसको मैंने किस तरह से यहाँ पे मिक्सर के जो जार हैं, छोटे वाले जार हैं, उसमें मैंने उसे गाढ़ा गाढ़ा पीस लिया है। अब यहाँ पे मैं डाल देती हूँ ज़ीरा और साथ में यहाँ पे जो हींग है, मैं वो हींग जो है, वो हींग डाल देती हूँ इसमें। साथ साथ मैंने यहाँ पे जो मसाले थे, ज़ीरा, गोलकी, लहसुन, मिर्च, अदरक जो थे, वो भी मैं यहाँ पर डाल देती हूँ। साथ साथ यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो पत्ते थे जिसको मैंने बताया था कि आपको रोल कैसे करना है, तो आइए मैं आपको इन पत्तों को रोल करने के लिए सिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे देखिए किस तरह से जो है हमने सारे पत्तों को रोल कर लिया है। आपको हम पत्ता रोल करने के लिए यहाँ पे सिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों कैसे करते हैं हम। यहाँ पे इस तरह से जो पत्ते हैं इसको ऐसे आप रोल कर लें बस। और यहाँ पे एक जो बांस का जो जो तिनका होता है दोस्तों, बस उस तिनके को क्या करें आप, इस तरह से तिनका डाल करके इसे यहाँ पर एक बार टाका लगाएँ। और इस तरह से देखिए ये जो है कोन बिल्कुल तैयार है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारे मसाले हैं यहाँ इसको मैंने डाल दिया है। अब साथ साथ में यहाँ पे मैं डालती हूँ हल्की सी हल्दी दोस्त। साथ साथ यहाँ पे मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार जो है वो नमक। नमक डाल करके मैं क्या करूँगी, इसे इस तरह से अच्छे से हम जो है मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये जब मसाले अच्छे तरीक़े से यहाँ पे मिक्स हो जाएंगे तो आइए हम जो है यहाँ पे इसे मिक्स कर लेते हैं इस तरह से। तो देखिए बढ़िया मसालेदार पत्ते वाली रोटी या झारखंड फेमस खोलगा रोटी या इसे बहुत जगह पे धुतू रोटी भी बोलते हैं, तो ये यहाँ पर बन करके तैयार है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगी, यहाँ पे मैंने जो चावल का आटा रखा था ऑप्शनल में, हल्का सा मैं यहाँ पे इसे बाइंडिंग के लिए डाल देती हूँ ताकि यहाँ पे ये जो है अच्छा से बाइंडिंग पकड़ ले। और ये रहा हल्की सी हल्दी का हम और प्रयोग करते हैं दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे ये हो गए। अब यहाँ पे ये बढ़िया से मिक्स हो गए दोस्तों, नमक भी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे हम आपको पत्तों में भर करके दिखाते हैं दोस्तों। तो आप भी इस तरह से अपने घर पे बनाएं। ये हमारी दादी नानी के ज़माने की रेसिपी है, तो इसे आप ज़रूर बनाएं और सबको खिलाएं। बहुत पसंद आती है सबको, बड़े बुज़ुर्गों को ये बहुत अच्छा लगता है। और आप अपने बच्चों को भी खिलाएं हेल्दी उसना चावल की जो रोटी है। तो देखिए यहाँ पे क्या किया है, अभी इस तरह से जो पत्ते हैं वो मैंने ले लिए हैं। यहाँ पे जो पत्ते हैं इसको मैंने यहाँ पे ले लिया है। और देखिए दोस्तों यहाँ पे ये जो कोन में इस तरह से भर चुके हैं। अब इसे मैं इस तरह से दबा दूंगी, ये बाहर नहीं आना चाहिए, इतना रहेगा। और इस तरह से हम सारे जो हैं ये पत्ते में जो है चावल भर कर के तैयार कर लेते हैं। तो मेरे वीडियो पे बने रहिए। तो आइए दोस्तों, ये जो दालें थी इनको हमने क्या किया है, इस तरह से जो है सारे के सारे जो है पत्ते में इस तरह से भर लिए हैं और अच्छा से ये भर चुका है। और यहाँ पे एक इडली का साँचा है दोस्तों, इडली स्टैंड, जिसमें हम क्या किए हैं, यहाँ पे देखिए इस तरह से पानी डाल के एक कटोरा डाल दिए हैं। और अब यहाँ पे एक छेद वाला जो बर्तन है उसे मैं यहाँ पे इस तरह से डाल देती हूँ। और इसके ऊपर अब मैं सारे के सारे जो पत्ते रोटी जो है पत्ता जिसमें जिसमें मैंने भरा था उसको सारे के सारे मैं यहाँ पे देखिए किस तरह से जो है स्टीम होने के लिए डाल देती हूँ दोस्तों। ये बहुत अच्छे से हेल्दी टेस्टी जो है वो सारा का सारा स्टीम हो जाएगा। तो फिर मैं आपको इसको बढ़िया से सब्जी के साथ सर्व करके दिखाती हूँ। और देखिए कितना सुंदर पानी में जो है वो भाप आ रहा है, आप क्लोजली देखेंगे तो। और बस इसी भाप से ये जो रोटी पकती है, ना तेल ना कुछ भी, ना छानने का टेंशन ना कुछ भी, बस ये सिंपल इजी बॉइल्ड रेसिपी है जो झारखंड में ही बनती है दोस्तों, यहाँ पे सखुए के पत्ते में।
और यहाँ पे सब ये, यहाँ पे सारे के सारे जो है ये मैंने भर लिया है। और बाकी के जितने बचे हुए भी जो है यहाँ पे पत्तों में, ये भी मैं इनको भर देती हूँ। अब आइए मैं इसे यहाँ पे ढक्कन अच्छे से लगा करके बढ़िया आंच पे जो है वो स्टीम कर देती हूँ दोस्तों पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो मेरे वीडियो पे बने। आइए दोस्तों ढक्कन हटाते हैं और देखिए किस तरह से जो है ये पत्ते वाली रोटी जो है पूरी आपको दिखाती हूँ, स्टीम हो रही है। अब मैं यहाँ इसे हाथों से छू रही हूँ तो देखिए अभी ये नहीं पका है। और जब इसे ये जब अच्छे तरह से टाइट हो जाए तो समझ आइए पक गया है। तो अभी ये नहीं पका है तो हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए और बढ़िया से चारों तरफ से एयर टाइट करके लगा देते हैं ताकि भाप बाहर ना आए और ये पकता रहे। तब तक मेरे वीडियो पे बने रहे। तो आइए दोस्तों देखिए बन करके तैयार है हमारी यहाँ पे ये जो है पत्ते वाली रोटी। इसे हमने बर्तन से निकाल लिया और यहाँ पे ठंडा कर लिया है। यहाँ पर ये जो पत्ते थे इन पत्तों में ये इस तरह से लिपटे हुए थे, इसे हमने पत्ते से इस तरह से निकाल लिया है। और देखिए यहाँ पर ये पत्ते की रोटी जो है तैयार है। और अब इसे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने ले लिया है गर्मा गर्म बैंगन आलू की सब्जी। और ये देखिए दोस्तों ये जो हमारा पत्ता वाला रोटी है कितना स्वादिष्ट, कितना टेस्टी जो है। देखिए दोस्तों ये फुला फुला बना है, आप इसका क्लोजअप लुक देख लीजिए। तो ये बन करके तैयार है। अब इसे हम गर्मा गर्म यहाँ पे जो हमारी बैंगन की सब्जी है, बैंगन आलू बरी की सब्जी हमने बना रखी थी, उसके साथ हम खाएंगे दोस्तों। तो आप भी इसे अपने घर पे ज़रूर बनाएं और सबको खिलाएं, तो ये से फैमिली में सबको बहुत पसंद आएगा दोस्तों। अगर आप दूसरे राज्य के भी हैं तो हमारे झारखंड राज्य की ये जो रेसिपी है, पत्ते वाली रोटी, खोलगा रोटी, धुत्थू रोटी, कई अलग अलग तरह के नामों से इस रोटी को जो है जाना जाता है झारखंड में। आप चाहे तो इसमें जो है मसाले का प्रयोग करें तो आप हल्दी का प्रयोग करें, नहीं भी कर सकते हैं आप सफ़ेद सफ़ेद वाले भी बना सकते हैं। तो आप दूसरे राज्य के भी हैं तो इसे ज़रूर ट्राई करें और ज़रूर बनाएं, चाहे वो सखुआ के पत्ते हो या फिर वो कटहल के पत्ते में। कटहल का पत्ता आसानी से मिल जाएगा तो उस पर बनाएं और सभी को खिलाएं। यकीन मानिए दोस्तों बहुत तारीफ़ मिलेगी आपको और बहुत ही मज़ा आएगा। आपके परिवार वाले उंगलियां चाट चाट करके इसे खाएंगे। तो और साथ साथ में अगर ये सुबह में क्या होगा, ये बच जाए, बासी अगर बच जाए और ये ये ठंडा हो जाए तो आप इसे पीसेस पीसेस कट करें और ज़ीरा मिर्च के साथ भी इसे आप फ्राई करके धनिया पत्ती वगैरह डाल करके खा सकते हैं। तो ज़रूर बनाएं और सबको खिलाएं। तो सभी को मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।